आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप Washing machine Mein kapde Kaise dhoye। आप किसी भी कंपनी का washing machine use करते हैं, लगभग सभी का तरीका सेम होता है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आप washing machine के स्विच को ऑन कर लीजिए। सबसे पहले इसमें वाटर सिलेक्टर दिया रहता है, उसी के बगल में पानी डालने वाला बना रहता है, तो उसमें हम पाइप को लगा देंगे और इस पिन को हम वॉश में कर देंगे, तो इससे हमारा पानी वॉश में आएगा और पाइप को हम टैप से ज्वाइन करके इसमें हम पानी भर लेंगे। तो ये देखिए, ये टैप से कनेक्ट हो चुका है और इसमें पानी आना शुरू हो गया है। चलिए, जिसमें हम कपड़े सुखाते हैं उसे हम खोलकर आपको दिखा देते हैं। जब तक हमारा वाटर फिल हो रहा है तब तक हम आपको इस साइड के बारे में बता देते हैं। इस प्लास्टिक व्हील को हम निकाल लेते हैं। देखिए, मैं अब वाटर सिलेक्टर को इस पिन में करके दिखाती हूँ। ऐसे तो इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं है, लेकिन जब हम इसे क्लीन करते हैं तो हमें इसे में वाटर की ज़रूरत होती है। इस तरीके से आप इसमें वाटर फिल कर सकते हैं। तो अब चलिए आ जाते हैं वॉश में। देखिए, यह है वॉश टाइमर। अभी इसको मैंने नो वर्क में किया है क्योंकि कपड़े धोने अभी हमने स्टार्ट नहीं किए हैं। जब हम इसमें कपड़े और डिटर्जेंट डाल देंगे तो हम टाइमर को सेट करेंगे। फिफ्टीन नंबर तक होते हैं, तो आपको अपने समय के अनुसार जितने पर लगाना चाहते हैं उतने नंबर पर हम लगा सकते हैं। नॉर्मली पंद्रह नंबर पर इसे लगाया जाता है। जीरो नंबर पर बजर होता है। कपड़ा जब वॉश हो जाएगा तो बजर बजने लगेगा। और ये है ड्रेन सिलेक्टर। दो ऑप्शंस होते हैं, वॉश और ड्रेन। हमें इसे वॉश रिंस में ही रहने देना है। जब कपड़े वॉश हो जाते हैं तो डिटर्जेंट वाटर को निकालने के काम आता है। हमें पानी ड्रेन करना होगा तब हम इसे ड्रेन में लाएंगे। और यह है ड्राई टाइमर, जिसमें हम कपड़े अपने सुखाते हैं। इसमें भी नंबर दिए रहते हैं जीरो से लेकर फाइव तक। जितने नंबर पे हमें ड्राई करना है उतने नंबर पर को सिलेक्ट कर देना है। तो जितना कपड़ा हमें धुलना है उतना पानी हमने ले लिया है और इसमें अब हम कपड़े डाल देते हैं। के टैप को हम क्लोज कर दिए हैं। सबसे पहले इसमें हमने वाइट कपड़े डाले हैं। बिना डिटर्जेंट डाले इसे हम पाँच मिनट चलाएंगे। हमारे कपड़े में काफ़ी सारे धूल मिट्टी जमा होते हैं तो वो निकल जाएंगे। और अब हम पानी को ड्रेन कर देते हैं। तो देखिए कितना गंदा पानी निकला है इसमें। और इसमें हम दोबारा से पानी भरेंगे। तो पानी हमने भर लिया है और टैप को हम बंद कर देंगे और इसमें अब हम डाल देंगे वॉशिंग पाउडर। चलिए अब हम टाइमर सेट कर देते हैं। तो फिफ्टीन नंबर पर हम इसे लगा देते हैं। कपड़े धुलने स्टार्ट हो गए हैं। कवर को हम लगा देते हैं।
तो देखिए जो मैंने टाइम सेट किया था वो कंप्लीट हो गया है। अब बजर जो है बजने लगा है। तो डिटर्जेंट को हम नहीं निकालेंगे अभी, इसमें अभी हम दूसरे और कलरफुल कपड़े धुलेंगे, स्वेटर और पुराने कपड़े, तो उसे हम लास्ट के पानी में धुलेंगे। और कलरफुल कपड़ों को हम वाइट कपड़ों के साथ में नहीं धुलेंगे क्योंकि इसमें से कलर निकलने के चांसेस रहते हैं। कपड़ों को हम ड्राई वाले बकेट में डाल देंगे। आप चाहें तो इसे पानी से भी वॉश करके ड्राई कर सकते हैं, लेकिन इसे हम बहुत कम पानी में धुलने वाले हैं। तो इस तरह से आप कपड़ों को अपने धुलेंगे तो बस एक ही बकेट में आपका कपड़ा धुल जाएगा बहुत ही आसानी से। तो मैंने अपने सारे कपड़े डाल दिए हैं और इसमें अब हम प्लास्टिक व्हील को लगा देते हैं और इसे हम कवर कर देंगे और टाइमर लगा देंगे दो मिनट का। तो ये देखिए हमारे कपड़ों से सारा निरमा बाहर निकल जा रहा है। आप चाहे तो इसे टब में निकाल कर Washing machine में फिर से डाल सकते हैं। कपड़ों से हमारे सारा निरमा निकल चुका है। आप चाहें तो इसे बाल्टी में खंगाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे इसी बकेट में ही खंगाल लूँगी। पाइप को हम लगा देते हैं टोटी में और इसे अब हम कवर कर देते हैं। तीन मिनट का इसमें हम टाइमर लगा देंगे तो तीन मिनट में ही हमारे कपड़े धुल जाएंगे। आपको कपड़ों को बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना पड़ेगा और पानी सिलेक्टर को हम बीच में कर देंगे। इससे हमारे पानी तो ड्राई वाले बकेट में आएगा और ना वॉश वाले बकेट में आएगा। तो ये देखिए हमारे कपड़े ड्राई हो चुके हैं। तो 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम धूप दिखा देंगे। अगर आपके यहाँ धूप नहीं है तो इसे पंखे के नीचे भी डाल सकते हैं। तो कपड़ों को प्रेस भी करने की ज़रूरत नहीं, इस तरह से आप कपड़े धुलेंगे तो आपको प्रेस भी नहीं करने पड़ेंगे। अब इसमें हम अपने दूसरे कपड़े धुल लेते हैं जो कलरफुल कपड़े हैं और उलन के कपड़े हैं। उलन के कपड़े बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, इसलिए इसमें हम आधी बाल्टी गर्म पानी डालेंगे और पंद्रह मिनट का इसमें हम टाइमर लगा देंगे, कवर लगा देते हैं। जो मैंने टाइम सेट किया था वो कंप्लीट हो गया है। इसमें मैंने दो बार पानी फिल करके इसे ड्रेन कर दिया था, तो कपड़ा हमारा एक अच्छे से क्लीन हो गया है। तो इन कपड़ों को भी हम ड्राई बकेट में डालकर सूखा कर लेंगे। जितने भी यूट्यूब पर वीडियो हैं उसमें सिर्फ डिटर्जेंट वॉश ही बताया गया है। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वाटर वॉश नहीं बताया गया है, लेकिन मैं यहाँ आपको वाटर वॉश भी बता रही हूँ। वाटर फिल होने के बाद इसमें आप टाइमर थ्री मिनट का लगा देंगे, आपके कपड़े अच्छे से धुल जाएंगे। इस प्रोसेस को तीन से चार बार कर सकते हैं, ये कपड़े अच्छे से साफ हो जाएंगे। प्लास्टिक व्हील को आप अच्छे से लगाइए, अच्छे से आप फिट नहीं करेंगे तो आवाज़ आने लगेगी इसमें। मैंने इसमें टाइमर सेट कर दिया है, तो मैंने फ़ोन नंबर पर सेट किया है, आप इसे किसी भी नंबर पर सेट कर सकते हैं। सारे कपड़े अच्छे से ड्राई हो चुके हैं और इसे मैंने डाल दिया है। आज की वीडियो में मैंने आपको दो तरीके से कपड़ा धुलना सिखाया है, कम पानी में, कम वॉशिंग पाउडर में और बहुत ही कम समय में आप ढेर सारे कपड़े आसानी से धुल लेंगे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।